मैं दोषारोपण करने नहीं आया था।
जी।
सब इसी प्रदेश की संतान है, चाहे डीजीपी हो, चाहे चीफ सेक्रेटरी हो, चाहे पटवारी हो और चाहे सिपाही हो, सब इसी मिट्टी के संतान है, सबका सम्मान है। लेकिन बुनियादी बातें तो उठानी पड़ेंगी और कहनी भी पड़ेंगी। अगर दस जगह भी जूते खुलवाए और बंधवाए जा रहे हैं तो वो नारकीय स्थिति है, वो बंद होनी चाहिए। यह देश में आजादी किस लिए आई थी? ये लोकतंत्र का रबाना हमने क्यों पहना? जिल्ले इलाही को पीछे क्यों छोड़ा? राजशाही क्यों छोड़ी? अंग्रेजियत क्यों छोड़ी? इसीलिए ना, आप अपना जूता क्यों नहीं पहन सकते मां बदौलत? आप बहादुर शाह जफर हैं, रंगीले शाह रंगीले हैं, वाजिद अली शाह हैं, क्या हैं? ये झुकने में तकलीफ है तो फोर्स में नौकरी करने लायक नहीं हो। ये बुनियादी सवाल है।
माँ बहन की गाली बकते हैं हमारे राजा साहब जी, जैसे वरिष्ठ अधिकारी सिपाही दरोगा को।
हमने देखा, इसीलिए मैंने कहा, हमने देखा और, और मेरे पास रोज सिपाही तमाम ऑडियो भेजते हैं कि अपने सीनियर से बात की तो उन्होंने उसका फोन पर कैसे सम्मान कर दिया। सात पीढ़ी तार दी उसकी, सात पीढ़ी, अम्मा बहन बुआ चाची सब। ये भाषा होनी चाहिए। ये लोग आपके सुरक्षा कवच हैं, बड़े लोगों को समझना चाहिए। राजेश भाई उस बात को अन्यथा ले गए। मैं बहुत विनम्रता से कहूंगा, बड़ों की जिम्मेदारी ज्यादा है, बाप की जिम्मेदारी ज्यादा होती है, मां की जिम्मेदारी ज्यादा होती है, सबको साथ लेके चलने की जवाबदारी होती है उसके ऊपर। सबका मानवीय गरिमा के प्रति ये सम्मान रहे, ये उसकी जिम्मेदारी होती है। कुत्ता टहलाना उसका काम नहीं सिपाही का, आपकी पत्नी का झोला लेके पीछे चलना उसका काम नहीं, आपकी बेटी को रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट छोड़ के जाना, ये छोड़ लेके आना उसका काम नहीं, नेताओं के घर में चपरासी की तरह काम करना उसका काम नहीं। वो एक व्यक्ति की देह की सुरक्षा के लिए मिलता है, एक व्यक्ति की देह की सुरक्षा के लिए, सिर्फ देह की सुरक्षा के लिए। आप उससे क्या-क्या कराते हैं? गाड़ी रुकती है, ब्लॉक प्रमुख जी बैठे हैं, जयप्रकाश भाई कहते हैं गुड्डू दौड़ के एक सिगरेट डब्बा लिया। उत्तर प्रदेश पुलिस का सिपाही जाता है, दौड़ के सिगरेट लाता है। क्या आप समझ रहे हैं? ये पुलिस संहिता में नहीं लिखा कि उसको यह भी करना पड़ेगा। वो इसलिए है कि नेताजी पर कोई गोली चलाएगा तो हम उसको बचाएंगे नेताजी को। ये, ये, ये चीजें व्यक्ति के आत्मबल को तोड़ती हैं और इससे एक बड़ा नुकसान मालूम क्या होता है राजेश भाई, सागर साहब, उत्तर प्रदेश पुलिस की रीढ़ तो यही है, क्योंकि मेजॉरिटी फोर्स यही है। जब इसका आत्मबल ही खंडित हो जाएगा तो ये कैसे लड़ेगा, कैसे लड़ेगा? मैंने सिपाहियों में उदासीनता जब देखी तो बहुतों से बात की, बुला के समझ, मेरे साथ बहुतों का स्नेह है उस वर्ग के, तो उन्होंने कहा कि सर अब किसको रोकें, हैं? बोले मैं साइकिल वाले को रोक सकता हूं सड़क पर, आप बताओ दो चार थप्पड़ भी मार सकता हूं, उससे ऊपर वाले किसी को रोक दूं तो मेरे गले में रस्सी पड़ जाती है। अब बोले जो बड़ी गाड़ी वाले उनको तो कतई नहीं रोक सकता। ऐसी निरीह स्थिति क्यों बनाई? ये फोर्स है, ये पुजारियों का दल नहीं है, इस मास्टरों का दल, प्रतिनिधिमंडल थोड़ी ना है
अमिताभ जी एक छोटा सा सुझाव एक मिनट।
ये। रागर साहब एक ये ये फोर्स है, इसका तेवर दिखना चाहिए। कल्याण सिंह कहा करते थे, इसका इकबाल दिखना चाहिए। और मैं अपने शो में आज बात वहां पर खत्म करूंगा। राजेश भाई, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहते हुए कल्याण सिंह जी ने एक बार मुझसे कहा था कि अग्निहोत्री जी, गांव की मेड़ पर खड़ा सिपाही जिसके कंधे पर यूपीपी लिखा है, वो मेरा इकबाल का प्रतिनिधित्व करता है, हुकूमत उत्तर प्रदेश के इकबाल का प्रतिनिधित्व करता है उस चौराहे पर। क्या हमने उसको वो सम्मान दिया है? नेता आए उसको गरियाए, पत्रकार जाए उसको गरियाए, गुंडा आए उसको मारे, और बाद में थानेदार साहब उसको सस्पेंड भी कर दे। कप्तान साहब बोले तू क्यों लड़ा था, जानता नहीं था वो भाजपा के नेता है। लो गई भैंस पानी में।
जी।
मैं इसलिए ये बहस लेके आया हूं। और डॉक्टर अंबेडकर ने एक बात कही थी, ओंकार जी आपको स्मरण होगा, <laughs> उन्होंने कहा था आर्थिक उन्नति के लिए प्रतीक्षा कर सकता है व्यक्ति, राजेश जी, लेकिन मानवीय गरिमा उसको तत्काल चाहिए। सबसे जरूरी है मानवीय गरिमा। उस वर्ग के पास मानवीय गरिमा अभी नहीं है। हमारे किसी वक्ता ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि ऐसा क्यों नहीं हो सकता है कि पुलिस के सिपाही थाने में बैठकर आराम से अपने किसी मिलने वाला आ जाए तो उससे मिल सके, उसका भी समाज में एक मान रहे कि गए थे तो भाई मिले थे भैया, बैठे थे। क्यों कभी चिंतन किया क्या हमने? जो लोग पिता की भूमिका में है उस फोर्स में, उन्होंने चिंतन किया क्या? नहीं किया। मेरी शिकायत है अपने मित्रों से, ज्यादातर मेरे मित्र हैं
मैं इसी का सुझाव दे रहा हूँ। अमिताभ जी, मैं इसी का सुझाव दे रहा हूँ। बीपीआरएनडी देखिए, bureau of police research and development, इसे सेमिनार सर आयोजित करना चाहिए साल में, और कई सारे, और उनमें सिपाही दरोगा को शामिल करें, तब जाके वेलफेयर होगा।
जी। जी ठीक है, <laughs> नहीं सेमिनार ठीक है भाई, ठीक है सागर साहब, ठीक है, सेमिनारों से कुछ नहीं होता इस देश में। आंख में पानी हो, जो बड़े हैं उनके अंदर ये एहसास हो कि हम पिता की भूमिका में हैं, ये संतानें हैं मेरी, तो बिना सेमिनार के भी सब सुधर जाएगा।